हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है सभी का एक और लेटेस्ट टेक वीडियो में। एप्पल ने अपने iPhone 15 series को लॉन्च कर दिया इंडिया के अंदर, लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि एप्पल की इस iPhone 15 series के अंदर ISRO की भी टेक्नोलॉजी को यूज़ किया गया है? आप लोगों को शायद नहीं पता होगा कि लेकिन ISRO की भी एक ऐसी टेक्नोलॉजी जो इसको यूज़ किया गया है और अभी तो आपको सिर्फ ये आईफोन में ही मिली है देखने के लिए, लेकिन आने वाले कुछ ही सालों में, कुछ ही मतलब मैं बहुत जल्दी की बात कर रहा हूँ, उसके अंदर आपको बाकी जो smartphone brands हैं उनके स्मार्टफोन्स के अंदर भी देखने के लिए मिलेगी ये टेक्नोलॉजी। और एक काफ़ी न्यू टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छी है और अगर आप इसके पीछे का रीज़न जानोगे ना, इस टेक्नोलॉजी को देने के पीछे रीज़न, तो आप लोग खुशी हो जाओगे, मतलब मजा ही आ जाएगा आप लोगों को। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग वीडियोस को देख लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करके जाना, क्योंकि ये आपकी एक लाइक से एक मोटिवेशन मिलता है और वीडियो फिर आगे की जो वीडियोस होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा जोश के साथ में बनती हैं, काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन के साथ में बनती हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाना। एप्पल की iPhone 15 series के अंदर एक ऐसी टेक्नोलॉजी दी गई है जो कि बाकी smartphone brands ने अभी तक नहीं दिया है और ये जो टेक्नोलॉजी है इसको बनाया है ISRO ने। हम बात कर रहे हैं NavIC की, यानी कि नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टिलेशन, यानी कि जो ये NavIC है वो इंडिया का अपना खुद का navigation system है जो दिया गया है iPhone 15 series के अंदर। लेकिन यहाँ पे एक बात कंफर्म करा दूं, जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि पूरी iPhone 15 series के अंदर ये फीचर नहीं है। ये वाला जो फीचर है, ये वाला जो navigation system है वो सिर्फ दिया गया है iPhone 15 Pro और iPhone 15 Pro Max में। इसका मतलब यह है कि सिर्फ जो प्रो मॉडल्स हैं iPhone 15 के, उन्हीं के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा ये NavIC का navigation system. शायद आप में से कुछ लोग को समझ में ना आया हो कि NavIC और navigation system है क्या, मैं आपको बताता हूँ। अभी आप लोग अपने स्मार्टफोन्स में जीपीएस का यूज करते हैं, ये तो आपको पता ही होगा। तो जो जीपीएस है वो इंडिया का नहीं है, वो यूएस का बनाया हुआ है और यूएस के जीपीएस को ही आप लोग यूज कर रहे हैं इंडिया में। दोस्तों जितनी भी बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं लगभग सभी के पास में अपने खुद के navigation system है। अगर मैं बात करूं यूएस की, तो यूएस के पास में है अपना खुद का जीपीएस जो कि आप अभी इंडिया में यूज कर रहे हैं। यूरोपीय यूनियन के पास है अपना खुद का गैलीलियो और चाइना के पास में अपना खुद का बाइडू और रशिया के पास में अपना खुद का ग्लोनास navigation system. तो लगभग सभी बड़ी कंट्रीज के पास में अपना खुद का navigation system है और इंडिया के पास में भी अपना खुद का navigation system है जिसका नाम है NavIC. लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि जो smartphone brands हैं, स्मार्टफोन कंपनीज हैं, वो NavIC का सपोर्ट नहीं देती इंडिया के अंदर, यानी कि आपको सिर्फ जीपीएस का सपोर्ट मिलता है और आप जीपीएस ही यूज कर रहे हैं यहाँ पे। लेकिन एप्पल ऐसा पहला स्मार्टफोन ब्रांड बन चुका है जिसने iPhone 15 के अंदर दिया है NavIC navigation system को। अब यहाँ पे आप लोग सोच रहे होंगे भाई इसने बहुत बड़ी बात कर दी, लेकिन आपको बता दूं कि एप्पल ने ऐसा खुद से नहीं किया, बल्कि गवर्नमेंट ने पहले ही बोला था सभी स्मार्टफोन कंपनी से कि आपको दिसंबर 2024 तक अपने सभी स्मार्टफोन्स के अंदर देना होगा NavIC का सपोर्ट। अब यहाँ पे एप्पल ने तो इस चीज़ को कर दिया, यानी कि एप्पल ने शुरुआत कर दी, पहला ब्रांड बन चुका है इंडिया के अंदर। लेकिन अब जैसे एप्पल ने ऐसा किया है तो उसके बाद में गवर्नमेंट ने फिर से एक अनाउंसमेंट यहाँ पे किया है, एक फिर से अपना बयान दिया, उसमें गवर्नमेंट ने बोला है कि आप जो बाकी smartphone brands हैं उनको भी दिसंबर 2024 तक, यानी कि 2025 की शुरुआत से स्मार्टफोन्स ऐसे लाने होंगे जिनके अंदर सपोर्ट दिया गया हो NavIC navigation system का। लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पे एक बात साफ की है कि हम लोग जीपीएस को नहीं हटाने वाले। ऐसा नहीं है कि NavIC के आने के बाद में हम लोग जीपीएस को हटा देंगे, ऐसा नहीं है। सिर्फ हम एक ऑप्शन के तौर पर ला रहे हैं NavIC को, यानी कि जिसकी मर्जी है वो NavIC को यूज़ करे, जिसकी मर्जी है वो जीपीएस को यूज़ करे। हालांकि लोगों का शिफ्ट होना जीपीएस से NavIC पे थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि शुरुआत में लोगों को देखिए आदत पड़ चुकी है जीपीएस को यूज़ करने की। जो भी आप लोग गूगल का जीपीएस यूज़ कर रहे हैं गूगल मैप में, लेकिन जब NavIC आएगा तो थोड़ा सा आपको शायद प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि शुरू शुरू में कोई भी नई चीज़ के साथ सेटल होना थोड़ा सा ईजी नहीं होता है। लेकिन हाँ, आप ईजी टू यूज़ हो जाओगे जब धीरे धीरे आप इसको यूज़ करोगे। आप लोग के मन में भी क्वेश्चन यहाँ पे हो सकता है कि जब इंडियन गवर्नमेंट जीपीएस को हटा नहीं रही है तो फिर वो NavIC को लाई क्यों रही है, क्योंकि जीपीएस तो अच्छा खासा चल रहा है, मजे में चल रहा है, बढ़िया चल रहा है, हमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके पीछे का रीजन आप लोग को बताता हूँ, लाने के पीछे का रीजन क्या है। अब ये बात तो मैंने आपको बता दिया कि जो जीपीएस navigation system है वो है यूएस का, यानी कि अमेरिका का। यहाँ पे आप लोग सपोज करो कि अगर कभी वॉर होती है और वॉर के अंदर ऐसा होता है कि जो यूएस है वो अपने जीपीएस navigation system का सपोर्ट हटा ले इंडिया से, क्योंकि वो उसके हाथ की बात है, जब वो अपना प्रोवाइड कर रहा है हमको, अगर उसने वो हटा लिया तो क्या होगा? क्योंकि देखिए सब लगभग सभी स्मार्ट स्मार्टफोन्स हो गए या फिर ज़्यादातर सर्विस आजकल जो है एप्लीकेशन हुई है, जो सर्विसेज चल रही हैं आजकल कैब वगैरह की, और भी काफ़ी सारी सर्विसेज हैं, वो काम करती हैं जीपीएस के ऊपर, यानी कि नेविगेशन के ऊपर। और अगर navigation system ही ठप हो जाएगा पूरा इंडिया के अंदर, यानी कि काम ही नहीं करेगा जीपीएस, तो आप लोग क्या करोगे? आप लोग कुछ नहीं कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें आपकी ऐसी हैं जो कि ठप होने वाली हैं। तो वॉर के अंदर, नेचुरल क्लाइमिटीज़ के अंदर बाकी सारी भी काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं जिनके अंदर यूएस ऐसा कर सकता है। और हालांकि ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ प्रॉपर करेगा ही करेगा, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट का कहना है ऐसा कभी भी हो सकता है, क्योंकि कोई भी सब अपने मतलब के लिए दोस्त होते हैं, सारी कंट्रीज जो होती हैं, तो कभी भी कोई भी ऐसा कर सकता है। तो अगर यूएस ने ऐसा कर दिया तो हमारे पास कुछ नहीं रहेगा। तो बैकअप के लिए हमारे पास है अपना NavIC। अगर NavIC का सपोर्ट रहेगा हमारे सभी स्मार्टफोन्स के अंदर और बाकी कंपनीज भी इसको अडॉप्ट कर लेंगे अपनी सर्विसेज के अंदर धीरे धीरे, तो होगा क्या? तो होगा ये कि अगर मान लीजिए कभी जीपीएस को हटा लेती है यूएस यूएस जो है जीपीएस को हटा लेती है, बोलती है कि भाई ये हमारा है, हम इसको हटा रहे हैं कभी वॉर के अंदर कभी भी, तो हमारे पास एक ऑप्शन तो रहेगा कि हम तुरंत अपने NavIC पे स्विच कर सकते हैं और NavIC को यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर हमारे स्मार्टफोन के अंदर NavIC NavIC navigation system का सपोर्ट ही नहीं होगा तो हम कहाँ स्विच करेंगे, क्या करेंगे, हम कुछ नहीं कर सकते। इसलिए गवर्नमेंट ने बोला है कि सभी स्मार्टफोन ब्रांड को देना होगा NavIC का सपोर्ट अपने स्मार्टफोन्स के अंदर। अब गवर्नमेंट ने तो बोल दिया, लेकिन स्मार्टफोन कंपनीज का यहाँ पे ये कहना है कि देखिए हम तो इस चीज़ को ले आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं जो यूज़र है उसकी जेब पे फर्क पड़ने वाला। क्योंकि होता क्या है कि जब NavIC का जो navigation system है उसको डाला जाता है स्मार्टफोन के अंदर, तो ऐसा कोई सॉफ्टवेयर नहीं है जिसके थ्रू डाला जाता है, बल्कि एक प्रॉपर चिप लगाई जाती है स्मार्टफोन्स के अंदर, मदरबोर्ड के अंदर एक प्रॉपर चिप लगती है, उस चिप के थ्रू ही जो NavIC का navigation system है उसका सपोर्ट आपको दिया जाता है। तो कंपनीज का और ब्रांड्स का कहना यह है कि जब स्मार्टफोन्स के अंदर ये न्यू चिप लगाएंगे तो उससे जो कॉस्ट है स्मार्टफोन्स की वो बढ़ जाएंगी, तो थोड़ा सा यूजर पर इफेक्ट पड़ेगा। पर I think देखिए मैं अपना नजरिया बताऊँ वो ये है कि देखिए ज़्यादा तो प्राइस में आपको फर्क नहीं दिखेगा, शायद हज़ार पंद्रह सौ मुश्किल से सिर्फ इतना ही दिखेगा और शायद इतना भी ना दिखे आपको फर्क। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म में सोचोगे देश के लिए, कंट्री के लिए और अपने आप के लिए, अपनी कंट्री के फ्यूचर के लिए ना, तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। क्योंकि जो मैंने आपको बताया अभी रीज़न, ये काफ़ी तगड़ा रीज़न है जिसके अंदर यूएस अपने जीपीएस को हटा सकता है, तो उसके लिए तो ये I think कुछ भी नहीं है और ये बदलाव जरूरी है होना। और मैं इसको भाई बहुत ही अच्छे तरीके से ले रहा हूँ कि बहुत अच्छा एक बदलाव है जो कि आईफोन ने स्टार्ट कर दिया, बाकी स्मार्टफोन ब्रांड्स भी कर ही देंगे इसको दिसंबर 2024 तक। दोस्तों क्योंकि काफ़ी टाइम से आप लोग यूज़ कर रहे हैं जीपीएस को, तो आपको जीपीएस की आदत पड़ चुकी है। लेकिन आप लोग के मन में शायद ये क्वेश्चन हो सकता है कि भाई जो NavIC है वो इंडिया का navigation system है और अभी नया नया ही आएगा। पहले आपको बता दूं नया तो नहीं है, काफ़ी साल पुराना है ये। आप लोगों में लेकिन ये जरूर होगा कि इसके अंदर थोड़ी बहुत चीज़ें ऐसी होंगी जो शायद अच्छी ना होंगी या फिर आप ठीक से काम ना करें, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन आपको बता दूं इसकी जो एक्यूरेसी बताई जा रही है ना वो जीपीएस से काफ़ी अच्छी है। वो मैं आपको समझाता हूँ कैसे। अभी जो जीपीएस की एक्यूरेसी है, एक्यूरेसी मतलब मैं आपको ऐसे समझाता हूँ कि अभी मान लीजिए आप किसी की लाइव लोकेशन देख रहे हैं, आपको दिख रही है, तो वहाँ पे जो आ, उसका जो ऐप वो मतलब उसकी लोकेशन है ना वो 20 मीटर अप्रोक्स होती है। अप्रोक्स मतलब 20 मीटर आगे पीछे वो हो सकती है लोकेशन। कोई बंदा अगर फोन ले कहीं पे खड़ा उसकी लाइव लोकेशन चेक कर रहे हैं तो 20 मीटर आगे पीछे हो सकता है, वो लाइव लोकेशन पूरी एक्यूरेट नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूँ किसकी, NavIC की, तो NavIC के अंदर ये जो मैंने 20 मीटर बताया ना, ये उसके अंदर 5 से 10 मीटर है सिर्फ, समझ रहे हो, कहाँ 20 कहाँ 5 से 10, तो एक्यूरेसी कितनी अच्छी है। और भी काफ़ी सारी चीज़ें जैसे कि जो हमारा NavIC है ये पूरे इंडिया के अंदर तो है ही है, लेकिन इंडिया के जो आसपास के बॉर्डर्स हैं उनके बाहर भी 1500 किलोमीटर तक ये फैला हुआ है। तो आपको और ही क्या चाहिए, आपको ऐसे पूरा इंडिया ही देखना है और उसके बाहर ही 1500 किलोमीटर आपको दिखेगा ही दिखेगा। और अगर आपको किसी दूसरी कंट्री में देखना है तो फिर वो अपना जीपीएस है ही, आप उसका यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से NavIC ये काम करता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आपको NavIC के बारे में पहले पता था या नहीं पता था, और जो हाँ आईफोन के अंदर NavIC का सपोर्ट आया कि आपको इसके फीचर के बारे में पता था, ये मुझे कमेंट करके जरूर बताना। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है। आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा वीडियो को लाइक शेयर तो ज़्यादा से ज़्यादा कर देना, चैनल अपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना। मिलूंगा आप लोगों से ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।